नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर शिखा पवार सर्वोतिय हास्पिटल फरिदाबाद की आईस्यू की डिरेक्टर आप से इस करोना वाइरस के बारे में कुछ चंद बातें और शेयर करना चाहती हूँ पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि हमें करोना वाइरस को स्टेज 2 में ही रोक लेना है हम नहीं चाहते करोना वाइरस स्टेज 3 में किसी भी प्रकार जाए तो मैं आपको कुछ चंद बातें बताती हूँ आज फोमाइट्स के बारे में अब हम घर में आईसोलेट हो हैं और हमें हमें अपने आपको सुरक्षित रख रहे हैं बाहर नहीं जा रहे हैं लेकिन हमें फोमाइट्स का ख्याल रखना है अब फोमाइट्स क्या चीज होती है फोमाइट्स वह वस्तू होती है जो कि आई जिस पर की वाइरस अटैच हो जाता है अब छोटा सा एक्जा जिसे क्या है जैसे milk packet का example ले लिजे अभी हम मिल्क पैकेट ले रहे हैं तो मिल्क पैकेट में भी एक फॉमाइट की तरह एक्ट कर सकता है हमें फॉमाइट से दूर रहना है हमें अपने घर में फॉमाइट की एंट्री नहीं करनी है जैसे milk packets है तो आप उनको running water में detergent के साथ wash कर सकते हैं उसके बाद आप उन्हें इस्तिमाल कर सकते हैं आप बहार से कुछ और समान आपने मंगाया है तो अगर वह समान खराब होने व कुछ दोर बाते हैं मैं अभी भी देख रही हूँ लोग बाहर घूम रहे हैं ग्रोसरी की शॉपिंग कर रहे हैं तो यह सब चीजें हम 15 दिन के लिए रोक सकते हैं हमें यह सब चीजें रोकनी होंगी अगर हम यह नहीं रोकेंगे तो हम at risk हैं और अगर आप बाहर जा ही र केया नहीं देख रहे हैं मैं अपने हैड को गारे हैं वह फोमाइट की जैसे एक्ट करें अगर आप बाहर गए हैं तो आपको complete पूरा नहाना पड़ेगा अपर फॉमाइट आपने जो लाग के बाहर जा रहे हैं यह आपके ServanTs हैं उन पर भी आपको पूरा ख्याल रह नहे सो यह सब चीजों का ख्याल रखिए, stay safe, stay home, avoid fomites, fomites are the things now which you have to take care, घर पे रहते हुए हमें fomites से दूर रहना है, नमश्कार